लेक्चर 11 के पार्ट टू में आपका बहुत स्वागत है। पिछले पार्ट में हमने कॉन्वेक्स सेट्स की बात की थी और हमने बोला था कि एक ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम या स्पेशली कॉन्वेक्स ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम के लिए दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है। एक Convex Functions को समझना और दूसरा कॉन्वेक्स सेट्स को समझना। कॉन्वेक्स सेट्स उसके कंस्ट्रेंट सेट का काम करते हैं और कॉन्वेक्स फ़ंक्शन जो है उसके ऑब्जेक्टिव फ़ंक्शन का काम करते हैं किसी भी किसी भी कॉन्वेक्स ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम का। तो अब हम Convex Functions को समझते हैं और Convex Functions बहुत ही यूज़फुल एक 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 स्पेशल टाइप के एक विशेष तरह के फ़ंक्शंस हैं जो कि बहुत यूज़फुल हैं, क्योंकि जैसे ही हमें पता चलता है कि हमारा ऑब्जेक्टिव फ़ंक्शन कॉन्वेक्स है और हमारा कंस्ट्रेंट सेट कॉन्वेक्स है, हमारा हमारा जो ऑप्टिमाइजेशन का जीवन है बड़ा सरल हो जाता है, क्योंकि जैसे मैंने आपको पिछली बार बताया था कि Convex Functions और कॉन्वेक्स सेट्स मतलब कि कॉन्वेक्स प्रॉब्लम और कॉन्वेक्स प्रॉब्लम मतलब कि किसी ने आपके लिए वो सॉल्व कर दिया है या उसके उसके उस प्रॉब्लम के जैसे कई प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन कहीं ना कहीं मौजूद है जो कि आप सीधा यूज़ कर सकते हैं और नहीं भी है तो जब अगर आप उससे सॉल्व करेंगे और आप ग्रेडियंट डिसेंट लगाएँगे उस पर एक ग्रेडियंट यानी फ़र्स्ट ऑर्डर मेथड्स पे फ़र्स्ट ऑर्डर मेथड्स को उसको यूज़ करेंगे तो आप सीधा ग्लोबल मिनिमा में पहुँचेंगे। तो Convex Functions या कॉन्वेक्स ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम्स इसलिए बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम्स हैं। तो हम समझते हैं Convex Functions क्या हैं। तो Convex Functions पहली बात तो समझने के लिए दो चीज़ें हमें चाहिए। एक तो हमें ये समझना पड़ेगा कि जो उस फ़ंक्शन का डोमेन है, क्या वो कॉन्वेक्स है क्या? और दूसरा हमें समझना पड़ेगा कि वो फ़ंक्शन खुद जो मैपिंग है वो खुद कॉन्वेक्स है क्या? तो डोमेन तो बहुत ही आसान है, डोमेन मतलब एक सेट, तो आपने कॉन्वेक्स सेट समझ लिया है। तो अगर आ, उस फ़ंक्शन का डोमेन एक कॉन्वेक्स सेट है, ठीक है, तो वो पहली प्रॉपर्टी है। अब हम समझते हैं कॉन्वेक्स फ़ंक्शन कैसे प्रूव करेंगे। तो कॉन्वेक्स फ़ंक्शन के लिए बेसिकली हम ये बोलना चाह रहे हैं कि हमने एक फ़ंक्शन लिया, हमने इसमें दो पॉइंट लिए एक्स और वाई जो कि उसके डोमेन में है, और हमने उस उन पॉइंट्स का कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन निकाला जिसे हमें theta x plus one minus theta y बोलते हैं या lambda x plus one minus lambda y बोलते हैं, हम कुछ भी कह सकते हैं, ठीक है। अगर वो वो जो पॉइंट है, अगर मैं उस पर फ़ंक्शन कैलकुलेट करता हूँ और अगर वो पॉइंट जिसे मैं एक बार के लिए एफ जेड कह देता हूँ, अगर एफ जेड जो है theta f x plus one minus theta f y से छोटा है तो वो सेट तो वो फ़ंक्शन कॉन्वेक्स फ़ंक्शन है। अगर मैं इसे ज्योमेट्रिकली आपको बताऊँ तो हम पहले ज्योमेट्रिकली समझते हैं, उसके बाद हम फिर से एल्जेब्राइक डेफिनेशन में आ जाएँगे। और कॉन्वेक्सिटी की कई सारी एल्जेब्राइक डेफिनेशन हैं, बट ज्योमेट्रिकली इसका मतलब ये है कि मान लीजिए मेरा फ़ंक्शन ऐसा है, और by the way convex functions कुछ इसी तरह दिखते हैं हमेशा, नीचे जा रहे हैं फिर ऊपर आ रहे हैं वाले फ़ंक्शन होते हैं, और तो उनमें जनरली एक ही मिनिमा होता है। हालाँकि कुछ ऐसे फ़ंक्शन भी Convex Functions हो सकते हैं जहाँ पे एक तरह का फ्लैट मिनिमा है, यानी बहुत सारे पॉइंट्स मिनिमम है। तो मैं पहले उसकी बात करता हूँ। अगर मैंने कोई एक पॉइंट लिया यहाँ पे x और दूसरा मैंने पॉइंट लिया y, ठीक है, तो ये मेरा फंक्शन है और मैंने उस फंक्शन पे दो पॉइंट लिए x और y उसके डोमेन पे, और मैंने उन पॉइंट्स को ज्वाइन कर लिया, ठीक है। और अब इस ज्वाइनिंग में आपने देखा था कि कोई भी पॉइंट z जो है वो कुछ इस तरह दिखेगा, theta x plus one minus theta times y where theta is greater than equal to zero, यानी x और y के बीच के दो सारे पॉइंट्स हैं वो theta x plus one minus theta y की तरह लिखे जा सकते हैं, ठीक है। अब मैं अगर उस पॉइंट पे फंक्शन कैलकुलेट करता हूँ तो ये मेरा f of z है, ठीक है, और ये मेरा f of x है, ये मेरा f of x है, और ये जो है ये मेरा f of y है, कुछ ऐसा है। ये मेरा f of x है, ये मेरा f of y है, राइट। ये ये एफ एक्स है, ये एफ एक्स है और ये एफ वाई है। अब ध्यान दें, ठीक है। तो अगर मैं एफ एक्स और एफ वाई का कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन लेता हूं तो मुझे मिलेगा theta f x plus one minus theta f y, ठीक है। आप समझ रहे हैं ना, मैंने ये एफ एक्स लिया यहाँ पर और ये मैंने एफ वाई लिया, और जब मैं इन दोनों का कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन लेता हूँ तो कोई एक बीच का पॉइंट यहाँ पे आने वाला है, क्योंकि ये मेरा मेरा एफ है, है ना। तो ये दोनों आ, मैंने मैं आपको फिर से बता दूं मैंने क्या किया। मैंने x और y कोई भी दो पॉइंट फंक्शन के लिए मैंने उन दोनों को ज्वाइन ज्वाइन कर दिया, यानी पॉइंट्स को ज्वाइन कर दिया, तो मेरे मुझे मिला theta x plus one minus theta y, इसे मैं z कहता हूँ, ठीक है। अब मैंने एफ एक्स और एफ वाई लिया और मैंने उन दोनों को भी इसी तरह ज्वाइन कर लिया, मतलब पहले मैंने एक्स एक्सिस में ज्वाइन किया था, मैं वाई एक्सिस में ज्वाइन कर रहा हूँ, और theta f x plus one minus theta f y उसका कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन बना। तो फंक्शन अगर कॉन्वेक्स है तो एफ जेड जो है वो हमेशा theta f x plus one minus theta f y से कम होगा, यानी कि अगर मैं उस पॉइंट पे फंक्शन कैलकुलेट करता हूँ जो एक्स और वाई के बीच का पॉइंट है, तो वो पॉइंट हमेशा उन दोनों के उस फंक्शन के हमेशा ऊपर लाई करेगा, ठीक है। यानी एफ जेड जो है वो one minus theta f x plus one minus theta f y से कम होगा, यानी ये जो मेरा एफ एक्स है ये हमेशा इस लाइन के इस साइड होगा, नीचे होगा, ठीक है।
और इसको हम दूसरी भाषा में कहते हैं कि अगर मैं एक दो कॉन्वेक्स फंक्शन अगर कॉन्वेक्स है तो मैं दो पॉइंट्स में ज्वाइन करूंगा और वो जो लाइन जो है वो उस फंक्शन के हमेशा ऊपर रहेगी। लाइन के ऊपर रहने का अभिप्राय है कि एफ जेड जो है वो theta f x plus one minus theta f y से हमेशा छोटा है, क्योंकि every point here is f x. आपको दिख रहे हैं सॉरी एफ जेड, ये सारे पॉइंट जो है ये आ, मेरे theta f x plus one minus theta y है, और ये जो सारे पॉइंट हैं वो उनके करस्पॉन्डिंग उनका फंक्शन का इवैल्यूएशन है। मैं आपको फिर से एक बार ड्रॉ करके दिखा दूं। ये मेरा कॉन्वेक्स फंक्शन है, मैंने यहाँ पे एक पॉइंट लिया एक्स, मैंने दूसरा पॉइंट लिया एक्स वाई, मैंने इनको ज्वाइन कर दिया, तो ये जो लाइन है, ये जो लाइन है हमेशा इस फंक्शन के ऊपर रहती है। इसका मतलब ये है कि इस लाइन पे जो y का इवैल्यूएशन है, जो कि इन दोनों का कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन है, ये जो सारे पॉइंट्स हैं ये वो इनके y axis की वैल्यूज़ ये हैं, ये जो पॉइंट्स हैं सारे ये इस फंक्शन के हमेशा ऊपर रहते हैं। आपको दिख ही रहा है कि ये जो लाइन है इस फंक्शन की जो वैल्यू है उसके ऊपर है, ठीक है। ये इसे हम इसे this is the first definition, इसे हम कॉन्वेक्सिटी डेफिनेशन कहते हैं। तो मैं अगर आप पीछे जाके फिर से एक बार डेफिनेशन आपको दिखाऊं तो डेफिनेशन कुछ इस तरह दिखती है कि f of f of theta x plus one minus theta y, यानी एक्स और वाई पॉइंट्स का जो फंक्शन है आ, का, का, का जो आंसर है f theta x plus one minus theta f theta y, जो अगर मैं इसे जेड कहूँगा तो जो एफ जेड है वो हमेशा theta f x plus one minus theta f y से छोटा होगा, ठीक है। यानी कि कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन, मैं आपको आपको यहाँ पे लिख देता हूँ इस इस पॉइंट को कि convex combination of function values always lie above the function. Okay, तो ये है कॉन्वेक्सिटी की डेफिनेशन। और अगर मैं आपको थोड़ी सरल भाषा में बताऊं तो कोई भी जो बाउल होता है, कोई भी जो एक तरह से जो आ, इसे मैं कहूँगा कटोरा जो होता है, कटोरा की जो शेप होता है वो कॉन्वेक्स कॉन्वेक्स होता है। अगर लेकिन शेप में मान लीजिए कुछ ऐसा हो जाता है, तो अगर हम मैं आपको फिर से इसमें याद दिला दूं कि मान लीजिए कोई फंक्शन कुछ इस तरह का है, कुछ इस तरह का है, तो वो कॉन्वेक्स नहीं है, क्योंकि अगर मैं एक दो कोई भी दो पॉइंट लूँ और उनकी लाइन, उनके बीच में लाइन ड्रॉ करूं, तो लाइन अगर उस फंक्शन के नीचे है तो वो फंक्शन कॉन्वेक्स नहीं है। यानी कोई भी दो पॉइंट लेने पर जो लाइन बनती है वो लाइन फंक्शन के ऊपर होनी चाहिए, वो उस फंक्शन को ढक उस फंक्शन को ढकनी चाहिए वो लाइन उन दो पॉइंट्स के बीच की वैल्यूज के लिए, ठीक है। तो ये एक तरह से this is not a convex function.
ठीक है, and this is a convex function. ये कॉन्वेक्सिटी की परिभाषा है, कॉन्वेक्स फंक्शन की परिभाषा है, ठीक है। अब मैं हम कुछ उदाहरण देखते हैं, जैसे f x is equal to x square एक तरह से कॉन्वेक्स फंक्शन है। F x is equal to one by x, अगर एक्स are से आर मतलब एक्स हमेशा जीरो से बड़ा है तो कॉन्वेक्स फंक्शन है। क्यों है, चलिए हम इसको यहाँ पे देख सकते हैं कि ये कॉन्वेक्स फंक्शन क्यों है। आप अगर ध्यान से देखें तो मैं वन बाई एक्स बनाऊंगा तो वन बाई एक्स कुछ इस तरह दिखता है, है ना। जैसे जैसे एक्स बड़ा होता जाएगा एफ एक्स की वैल्यू छोटी होती जाएगी, और अगर मैं इनमें कोई भी दो पॉइंट ले लूँ तो वो हमेशा फंक्शन के ऊपर रहेंगे। कोई भी मैं अगर आपके लिए दो दो पॉइंट लेके उसमें लाइन ड्रॉ कर दूँ तो वो फंक्शन के हमेशा ऊपर रहेंगे। देखिए हमेशा एक गैप रहेगा, ठीक है। ये तो मैं ज्योमेट्रिकली बता रहा हूँ, ये तो आपको सिर्फ मतलब देखने पर है, बट इसे आप प्रूव भी कर सकते हैं। और हम थोड़ी देर में देखेंगे कि किसी भी फंक्शन को कॉन्वेक्स कैसे प्रूव करें, हम ये भी देखने वाले हैं। हालांकि पहला तरीका प्रूव करने का यही है कि हम हम देखें कि ये जो प्रॉपर्टी है वो सेटिस्फाई हो रही है क्या। सबसे पहला तो तरीका यही है, बट हम और आसान तरीके भी देखेंगे। अच्छा, इसमें एक और छोटा सा छोटी सी बात यह है कि अगर f convex है तो माइनस एफ जो है कॉनकेव हो जाएगा या उल्टा। तो एक तो कॉन्वेक्स फंक्शन है जिसमें जो लाइन है वो हमेशा फंक्शन के ऊपर रहती है, किसी भी दो पॉइंट की लाइन इसमें अगर मैं लाइन ड्रॉ करता हूँ तो फंक्शन के ऊपर रहती है। कॉनकेव फंक्शन वो होता है कि अगर लाइन हमेशा फंक्शन के नीचे रहती है तो वो कॉनकेव फंक्शन है। आपको शायद बचपन में कॉन्वेक्स मिरर और कॉनकेव मिरर या कॉन्वेक्स लेंस या कॉनकेव लेंस याद होगा फिजिक्स में, तो ये उसी वही उसी चीज़ को परिभाषित कर रहा है मैथ्स की भाषा में, है ना। तो एफ अगर कॉन्वेक्स है तो माइनस एफ कॉनकेव है, माइनस एफ अगर अगर एफ कॉनकेव है तो माइनस एक्स कॉनकेव कॉन्वेक्स हो जाएगा, ठीक है। तो कॉन्वेक्स और कॉनकेव एक ही बात है, बस अगर आपको किसी फंक्शन को कॉनकेव प्रूव करना है तो आप माइनस एक्स को कॉन्वेक्स, उसके माइनस को कॉन्वेक्स प्रूव कर दीजिए। अगर आपको किसी फंक्शन को कॉन्वेक्स प्रूव करना है तो आप उसे उसके माइनस एफ को कॉनकेव भी प्रूव कर सकते हैं। और कॉनकेविटी में ये जो इनइक्वालिटी वाला साइन है ये उल्टी साइड दिखेगा, क्योंकि जो लाइन है वो फंक्शन के नीचे रहती है, ठीक है। तो ये जो तीन उदाहरण हैं, मैं चाहूँगा कि आप इसे इस परिभाषा के हिसाब से आप जाएं अपने इस लेक्चर के बाद और इसे साबित करने की, प्रूव करने की कोशिश करें, ठीक है। तो ये है Convex Functions की परिभाषा। अब हम थोड़ा और इसमें डीप में जाते हैं और, और समझते हैं कि और क्या-क्या परिभाषाएं हैं। और सेकंड क्वेश्चन, सेकंड जो जिसे मैं बोलूँगा डेफिनेशन है कॉन्वेक्स फंक्शन की है, वो बड़ी आसान और बहुत ही यूजफुल डेफिनेशन है। वो ये कहती है कि भाई मेरा फंक्शन कॉन्वेक्स है अगर हर अप्रोक्सीमेशन, हर आ, जिसे हम कहेंगे हर linear approximation, every linear approximation, okay, of the function is below the function. यानी अगर मैं, अगर आपको ध्यान हो तो हमने टेलर सीरीज अप्रोक्सीमेशन की बात की थी बहुत पहले अपने कैलकुलस के डिस्कशन के समय, और उसका उपयोग यही आ रहा था कि हम टेलर सीरीज, हम किसी भी फंक्शन का अगर टेलर सीरीज, सीरीज अप्रोक्सीमेशन करें हर पॉइंट पे, है ना, कहीं भी कर सकते हैं हम टेलर सीरीज अप्रोक्सीमेशन, और अगर वो अप्रोक्सीमेशन लाइन जो है उस फंक्शन के नीचे रहती है हमेशा, तो अभी तक हमने देखा कि वो जो दो पॉइंट्स को ज्वाइन कर रहे हैं वो लाइन हमने बात की थी, अभी दूसरी लाइन है, ये है Taylor series approximation, first order linear approximation of the function, okay. अगर ये जो लाइन है ये फंक्शन के हमेशा नीचे रहती है तब भी फंक्शन कॉन्वेक्स है। तो मैं ज्योमेट्रिकली अगर आपको उसे दिखाऊं तो ज्योमेट्रिकली हम उसे ऐसे देखेंगे कि ये मेरा फंक्शन है, ठीक है, और मैं कोई भी पॉइंट लेता हूं और मैं अगर वहां पे अप्रोक्सीमेशन करता हूं तो ये मेरा अप्रोक्सीमेशन है उस पॉइंट पे फर्स्ट ऑर्डर अप्रोक्सीमेशन। और अगर आपको ध्यान हो तो first order approximation looks like this, F y is f x plus gradient of f x y minus x, या अगर मैं एक्स नॉट पे कर रहा हूं तो वाई माइनस एक्स not, ये मेरा एक्स नॉट पॉइंट है, राइट, और ये मेरा अप्रोक्सीमेशन है ये, ठीक है। तो ये जो अप्रोक्सीमेशन है ये हमेशा इस, इस सरफेस के, इस कॉन्वेक्स सरफेस के नीचे रहता है। अगर ये ट्रू है तो ये कॉन्वेक्स है, और अगर ये कॉन्वेक्स है तो ये ट्रू है। यानी कि इसे हम मैथमेटिकली ऐसे लिखते हैं, मगर इसका एक और इंटरप्रिटेशन है, वो ये है कि the first order Taylor series approximation is the global under estimator. यानी, यानी अगर मैं उस लाइन, अगर मैं उस लाइन को अप्रोक्सीमेट करूंगा तो वो हमेशा उस फंक्शन के नीचे रहता है, और चूंकि हम फंक्शन को मिनिमाइज कर रहे हैं इसलिए एक तरह से वो लाइन जो है उस फंक्शन का एक तरह का ग्लोबल अंडर एस्टिमेटर है, वो उसे अंडर एस्टिमेट कर रहा है क्योंकि वो उसके नीचे है, उसकी फंक्शन वैल्यू उसके नीचे है, ठीक है। और ये पिछली डेफिनेशन थी जो हमने देखा था कॉन्वेक्सिटी की, जो कॉन्वेक्स कॉम्बिनेशन वाली जो डेफिनेशन थी, ये डेफिनेशन थी जिसे मैं वन कहूँगा, और ये जो नेक्स्ट डेफिनेशन है जिसे मैं first order Taylor series approximation based definition कहूँगा या लीनियर अप्रोक्सीमेशन वाली डेफिनेशन कहूँगा, ये जो डेफिनेशन है हम इसे प्रूव कर सकते हैं, हम इस क्लास में नहीं करेंगे, मगर ये बहुत आसानी से प्रूव हो सकता है कि ये दोनों इक्विवेलेंट डेफिनेशन है, यानी अगर वो सही है तो ये भी सही है, ठीक है। तो ये हमारी दूसरी परिभाषा है। अब हम नेक्स्ट इजी वाली परिभाषा में जाते हैं थोड़ा। अभी तक तो हमने इसको मैथमेटिकली एल्जेब्राइकली देखा था, अब हम थोड़ा सा और इसे कैलकुलस का यूज़ करके हम परिभाषा कॉन्वेक्सिटी की बताएंगे। इसे हम कहते हैं second order condition for convexity. और सेकेंड ऑर्डर कंडीशन ये कहता है कि अगर मैं, मेरा फंक्शन एफ एक्स है और अगर मैं इसका डबल डेरिवेटिव लेता हूँ, ठीक है, यानी मैं उसका हेसियन लेता हूँ या डबल डेरिवेटिव लेता हूँ, और अगर डबल डेरिवेटिव ज़ीरो से बड़ा है या फिर हेसियन के केस में वो पॉजिटिव सेमी डेफिनेट है, ठीक है, तो वो फंक्शन कॉन्वेक्स है। ठीक है, बहुत ही आसान परिभाषा है, यानी मैंने डबल डेरिवेटिव लिया, मैंने चेक किया कि वो शून्य से बड़ा है क्या हर वैल्यू के लिए, अगर ऐसा है तो वो कॉन्वेक्स फंक्शन है। उदाहरण के तौर पर अगर हम देखें तो हमने बात की थी f x is equal to x square की, ठीक है, इसका डबल डेरिवेटिव क्या होगा, इसका फर्स्ट डेरिवेटिव होगा टू एक्स, इसका सेकेंड डेरिवेटिव होगा टू, और चूंकि टू जीरो से बड़ा है यानी x square is a convex function. ठीक है, हम लॉग एक्स देख लेते हैं। लॉग एक्स मैं माइनस लॉग एक्स देखता हूँ, तो माइनस लॉग एक्स अगर मेरा एफ एक्स है तो एफ डैश एक्स क्या होगा, minus one by x. F double dash x क्या होगा, वन बाय एक्स स्क्वायर। चूंकि वन बाय एक्स स्क्वायर हमेशा जीरो से बड़ा होता है, इसलिए minus log x is a convex function, और लॉग एक्स चूंकि माइनस लॉग एक्स कॉन्वेक्स है, इसे log x is a concave function. ठीक है, ये उदाहरण नंबर एक और उदाहरण नंबर दो हो गए। हम और उदाहरण देख लेते हैं। उदाहरण नंबर तीन, उदाहरण नंबर तीन है, आ, अगर मैं एक और आपको थोड़ा और कॉम्प्लिकेटेड फंक्शन देता हूँ, चलिए चलिए मैं आपको एक लीनियर फंक्शन देता हूँ। ठीक है, f x is equal to c transpose x, तो इसका ग्रेडियंट क्या होगा, इसका ग्रेडियंट हमने देखा था शुरू में जब हमने कैलकुलस की बात की थी, तो इसका ग्रेडियंट सी होगा। इसका हेसियन क्या होगा, इसका हेसियन जीरो होगा। क्योंकि इसका हेसियन जीरो है इसलिए it is a convex function, but it is also a concave function, क्योंकि इसका हेसियन जीरो है। तो सारे जो लीनियर फंक्शन होते हैं वो कॉन्वेक्स फंक्शन होते हैं, यानी कि जितने भी लीनियर लीनियर ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम्स हैं वो कॉन्वेक्स प्रॉब्लम्स भी हैं। वो अलग बात है कि हम उनको सॉल्व कॉन्वेक्स प्रॉब्लम्स की तरह नहीं करते हैं, उनके ज़्यादा एफिशिएंट मेथड्स मौजूद हैं, लेकिन linear functions are convex functions. ठीक है, हम और उदाहरण देख लेते हैं थोड़े से। मान लीजिए मेरा फंक्शन है x transpose p x plus q transpose x, ये एक तरह का क्वाड्रेटिक फंक्शन हम कहेंगे इसे।
क्वाड्रेटिक फंक्शन है ये, ठीक है, x transpose P x. तो ग्रेडियंट ऑफ एफ एक्स अगर आपको ध्यान हो तो gradient of f x P plus P transpose times x था प्लस क्यू, ये हमारा ग्रेडियंट था इसका, और इसका जो हेसियन था, और ये हमने पहले किया हुआ है क्लास में, अगर आपको ध्यान हो हमने शायद लेक्चर थ्री या फोर में किया था ये, इसका जो हेसियन होगा वो कुछ कुछ इसी तरह दिखेगा, पी प्लस पी ट्रांसपोज। अगर पी एक, आ, पी एक सेमी डेफिनेट मैट्रिक्स है, सिमेट्रिक है, तो पी प्लस पी ट्रांसपोज बराबर हो जाएंगे, तो ये एक तरह से टू पी हो जाएगा। यानी कि अगर टू, अगर P if if P is P S D then F x is convex. यानी अगर मेरे पास एक क्वाड्रेटिक ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम है, x transpose P x plus Q transpose x, तो क्यू ट्रांसपोज एक्स तो हमने देख ही लिया था कि वो एक, एक कॉन्वेक्स फंक्शन है क्योंकि वो लीनियर फंक्शन है, मगर एक्स ट्रांसपोज पी एक्स अगर P semi positive semi definite है, अगर matrix P positive semi definite है, तो एक क्वाड्रेटिक फंक्शन जो होता है वो कॉन्वेक्स फंक्शन होता है। तो ये हमारा चौथा एग्जाम्पल हो गया। तो आ, कहने की बात यह है कि जो सेकेंड ऑर्डर ऑप्टिमैलिटी कंडीशन है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि हम केवल फंक्शन का डबल डेरिवेटिव निकाल कर उस फंक्शन के कॉन्वेक्सिटी को प्रूव कर सकते हैं, या कॉन्वेक्स नहीं है तो प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारे कुछ आ, और उदाहरण हुए। अब हम कॉन्वेक्सिटी के कुछ सिंपल मतलब कुछ एलिमेंट्री प्रॉपर्टीज देख लेते हैं। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि अगर f1 plus F2 मेरा फंक्शन है और f1 plus F2 is F3, मगर अगर f1 convex है, f2 convex है, तो f1 plus F2 भी कॉन्वेक्स होगा, ठीक है। तो यानी कि sum of convex functions is convex. ये बड़ा आसान है, आप आप इसे एक लाइन में प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा जो इंटरेस्टिंग डेफिनेशन है, इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी है, वो है पॉइंट वाइज मैक्सिमा की। यानी कि अगर मेरे पास एक फंक्शन है f1 और एक फंक्शन है f2 और वो दोनों के दोनों कॉन्वेक्स हैं, अगर f1 f2 दोनों कॉन्वेक्स हैं तो इन फंक्शन का मैक्सिमम भी कॉन्वेक्स होगा। यानी मैं हर पॉइंट पे चेक करूंगा कि दोनों में से कौन सा बड़ा है और इस तरह मेरा नया फंक्शन बन जाएगा, इसे मैं कहूंगा maximum of f1 and f2, और ये मैक्स फंक्शन भी कॉन्वेक्स फंक्शन है। इसे मैं यहाँ प्रूव नहीं कर रहा हूँ, बट आपको इसे ध्यान रखना है कि ये कॉन्वेक्स फंक्शन है, ठीक है। तीसरा दूसरी प्रॉपर्टी है, तीसरी प्रॉपर्टी जो थी वो है एफाइन ट्रांसफॉर्मेशन की, कि अगर एफ एक्स कॉन्वेक्स है तो मैं x की जगह अगर ए एक्स प्लस बी लिख दूं, यानी मैंने उस फंक्शन को ट्रांसफॉर्म कर दिया, मतलब x को मैंने ए एक्स प्लस बी कर दिया, तो affine transformation of a convex function is also a convex function. ये भी आप आसानी से प्रूव कर सकते हैं second order property, second order के जो हमने बात की थी उसको यूज करके आसानी से प्रूव कर सकते हैं कि affine transformation of a convex function is also a convex function.
ठीक है? तो इनसे इनसे हम बहुत सारे उदाहरण हमारे जनरेट होते हैं। जैसे पहला उदाहरण है पीस वाइज लीनियर फ़ंक्शन का, यानी f x is a i transpose x plus b i का मैक्सिमम। यानी अगर मेरे पास ऐसे बहुत सारे पीस वाइज लीनियर फ़ंक्शन है, a one transpose x plus b one, a two transpose x plus b two, ऐसे बहुत सारे मेरे पास लीनियर फ़ंक्शन है और इन सब का मैं फ़ंक्शन का मैक्सिमम लेता हूँ। इन फ़ंक्शन का मैक्सिमम कुछ अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो कुछ इस तरह दिखेगा। ये देखिए पीस वाइज, एक्चुअली ये ये गलत मैंने बना दिया है थोड़ा सा, ऐसा नहीं है, जो भी है मतलब आ, अगर मेरे पास ए ट्रांसपोज एक्स है तो ये पहला प्लेन है, फिर दूसरा A transpose A one A one ये है, ए टू ये है, ऐसे A one A two A three A four, ऐसे बहुत सारे मेरे पास लीनियर सरफेसेस हैं और इनका जब मैं मैक्सिमम लूँगा तो ये एक तरह से कॉन्वेक्स फ़ंक्शन का काम करेंगे। आ, ये आ, ये हम पिछली प्रॉपर्टी से प्रूव कर सकते हैं। ये जो प्रॉपर्टी है इससे हम प्रूव कर सकते हैं कि point wise maximum of convex function is convex function, क्योंकि सारे लीनियर फ़ंक्शंस कॉन्वेक्स भी हैं तो इनका मैक्सिमम फ़ंक्शन भी कॉन्वेक्स फ़ंक्शन होगा। ठीक है, therefore maximum distance to any set भी कॉन्वेक्स हो जाएगा, क्योंकि आप देखिए ये जो ये जो सुप्रीमम ये जो ये जो फ़ंक्शन मैंने लिखा है यहाँ पर supremum of S in S x minus S, ये क्या है, इसे हम देखते हैं ज़रा। तो बेसिकली हमारे पास एक ऐसा फ़ंक्शन, एक सेट है, सेट है एस और मैक्सिमम डिस्टेंस अगर मैं इस निकालूँगा उस सेट का तो वो कॉन्वेक्स होगा, हम ये कहना चाह रहे हैं। ठीक है, तो हाँ, तो ये मेरा सेट है, आ, मेरा सेट एस है, ठीक है, और मैं निकालना चाह रहा हूँ max of x minus S in S, यानी मैं maximum distance to any set निकालना चाह रहा हूँ। ठीक है, तो मैंने कोई एक्स लिया और मैंने उससे सेट से मैक्सिमम डिस्टेंस निकाला उस एक्स पॉइंट का। ठीक है, तो एक मैपिंग मैपिंग हमारी बन गई है। फ़ंक्शन क्या होता है कि मैं एक इनपुट लूंगा और मुझे आउटपुट दिखना चाहिए, राइट। तो ये हमारी मैपिंग है। मैंने कोई एक पॉइंट एक्स लिया और मैंने निकाला कि उस ये जो एक्स है ये कौन से पॉइंट उस सेट से सबसे दूर वाला पॉइंट कौन सा है और उसकी मैंने डिस्टेंस निकाल दी। ठीक है, तो ये हम कैसे निकालेंगे भाई, ये तो बड़ा आसान है। ये अगर मुझे मैक्स ऑफ एस निकालना है तो max of S x minus S square भी मैक्स होगा, और हमने देखा है कि ये एक तरह का क्वाड्रेटिक फ़ंक्शन है। ठीक है, और मैक्स जो है ये मैक्सिमम ऑफ कुछ इस तरह दिखेगा आपको, maximum of I S I sorry x minus S I square over I, right? Now this is a quadratic function, this is a quadratic function, यानी x minus s norm square quadratic है। क्यों क्वाड्रेटिक है? क्योंकि x minus S I square को मैं लिख सकता हूँ x minus S I transpose times x minus S I, जिसे मैं लिख सकता हूँ x minus S I transpose times identity times x minus S I transpose, ठीक है। और आपको दिख रहा है कि ये एक x transpose P Q के फॉर्म में आ रहा है। तो और हमने देखा था कि क्वाड्रेटिक फंक्शन एक कॉन्वेक्स फंक्शन होता है अगर बीच में पीएचडी मैट्रिक्स हो और आइडेंटिटी एक पीएचडी मैट्रिक्स है, और चूंकि हर पॉइंट से डिस्टेंस x का एक क्वाड्रेटिक फंक्शन है जो कि कॉन्वेक्स है, तो maximum of all the distances भी कॉन्वेक्स फंक्शन बना देगा। तो ये उतना ऑब्वियस उदाहरण नहीं है आपके समझने के लिए, लेकिन मैं चाह रहा था कि इसे आप, आप समझ लें। ठीक उसी तरह मैंने यहाँ पे दो उदाहरण और लिखे हैं और मैं चाहूँगा कि आप इसे आ, अपने वापस जाएं और इन उदाहरण को समझें कि ये Convex Functions क्यों बनाते हैं। इससे, इससे आपको ये क्लियर होगा कि कॉन्वेक्सिटी जो है आ, आ, कहाँ कहाँ आती है और आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बाकी मैं और अभी इस कोर्स के हिसाब से और डीप में नहीं जाऊंगा, बट मैंने इसमें यहाँ पे आपके, आपके फ़ायदे के लिए मैंने और भी कुछ उदाहरण लिखे हैं जो Convex Functions के हैं, जो कि मैट्रिसेस में हैं, जो कि थोड़े से ज़्यादा एडवांस हैं। आप चाहें तो उसे पढ़ सकते हैं और इस पर आप हमें डाउट भी पूछ सकते हैं। तो अभी हमने लास्ट के दो लेक्चर्स में हमने कॉन्वेक्सिटी की बात की थी और उसके पहले हमने कॉन्वेक्स सेट्स की बात की थी। तो ये जो हमने बात करी है कॉन्वेक्स सेट्स और Convex Functions, अब हम समझ गए हैं कि Convex Functions क्या होते हैं, कॉन्वेक्स सेट क्या होते हैं। तो अब हमारे पास जो एक ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम आएगा उसमें minimum of f x such that x is in a certain set capital X, अगर ये कैपिटल एक्स कॉन्वेक्स सेट है और मिनिमम और जो फंक्शन एफ एक्स है, जो, जो हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन है वो कॉन्वेक्स है, तो ओवरऑल प्रॉब्लम कॉन्वेक्स हो जाएगा। तो हम समझ गए हैं इसे। अब हम, अब हम अगली क्लास में हम देखेंगे कि जो कंस्ट्रेंट प्रॉब्लम्स हैं, स्पेशली मशीन लर्निंग के कंटेक्स्ट में कुछ कंस्ट्रेंट प्रॉब्लम्स हैं, जैसे एस वी एम वाली प्रॉब्लम है या और भी कुछ प्रॉब्लम्स हैं, हम देखेंगे कि हम उन कंस्ट्रेंट प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करते हैं और वहाँ हम कॉन्वेक्सिटी का प्रयोग भी करने वाले हैं। तो हम अगली बार मिलते हैं और कंस्ट्रेंट ऑप्टिमाइजेशन की बात करते हैं। Thank you so much.